नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आरके और आप देख रहे हैं RK trading. तारीख है दोस्तों 28 दिसंबर 2020 और यहाँ पे 29 दिसंबर 2020 यानी मंगलवार ट्यूसडे के लिए निफ्टी के फार्मा और निफ्टी के IT stock के एनालिसिस लेकर आपके सामने हाजिर हूं। देखेंगे कौन सा फार्मा और कौन सा IT stock दोस्तों अब किस लेवल पे खड़ा है, कहां सपोर्ट और कहां रेजिस्टेंस बन रहा है। वीडियो और एनालिसिस अगर पसंद आए तो जरूर लाइक कीजिए, फीडबैक दीजिए, साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त करने के लिए। तो शुरुआत करता हूँ अजंता फार्मा के साथ। अजंता फार्मा देखिए ज़बरदस्त तरीके से, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, बिल्कुल एक कंफ्यूजन वाला कैंडल डोजी बना के बैठा हुआ। कल अगर ये 1700 के ऊपर निकलता है दोस्तों, अजंता फार्मा कल अगर 1700 के ऊपर निकलता है तो एक 1720 से लेकर 1750 का टारगेट आपको इंट्राडे में भी दिखा सकता है। और विंडो फार्मा की बात कर लें तो बिल्कुल अपने रेजिस्टेंस जोन से देखिए ये वापस रिजेक्ट हो रहा है, यानी कि अगर 920, 920, 922, 925 ये सब लेवल है इसके इंपॉर्टेंट। अगर वो ऊपर के लेवल को ब्रेक करता है तो एक बार ये 960 तक के टारगेट दिखाएगा। बायोकॉन आज गैप डाउन ओपनिंग हुआ और नीचे ही ट्रेड करता रहा बायोकॉन। हम लोगों ने इंट्राडे ट्रेड में पैसा भी बनाया इसमें, लेकिन याद रखिए कल 460 के नीचे निकलने पर फिर से सेल का लेवल दिखाएगा 450 के टारगेट के लिए। ऊपर अगर 470 ब्रेक करता है तो 480 तक का टारगेट इंट्राडे में दिखा सकता है। कैडला ऊपर देखिए सस्टेन नहीं कर पा रहा है, 500 का अब नया पोजीशन इसका 500 का बनेगा, तो 500 के ऊपर निकलने पर क्लोजिंग करने के बाद कैडला 520 से 540 तक के टारगेट दिखाएगा। ये बिल्कुल वन वे रैली के जैसा जा रहा है, आप देखेंगे इसका चार्ट शानदार तरीके से। इसको मैंने रिकमेंड ही किया था इस जगह पर 350 रुपये के ऊपर कैडला को। देखिए वहां से लेके 500 150 पॉइंट की रैली ये ऑलरेडी दिखा चुका है। कैडला के बाद सिप्ला 760 के ऊपर दिया था फिर से दोबारा, तो ये ऊपर अच्छा खासा 830-35 हो चुका है। नया पोजीशन 840 के ऊपर बनेगा क्लोजिंग बेसिस पे। जब 840 के ऊपर निकलेगा तो एक पोजीशन बनाएंगे 875 के टारगेट के लिए। डिवीज लैब की बात कर ले, 3850, 3860 ये सब लेवल है, 3875 ये सब लेवल है। उसके ऊपर निकलने के बाद ये आपको 3950 से लेकर 4000 तक के टारगेट दिखाएगा। लेकिन अगर ये 3700 को नीचे ब्रेक करता है तो सेल करेंगे, टारगेट 3650 के आसपास का होगा डिवीज लैब में। डॉक्टर रेड्डी 5000 के ऊपर ऑलवेज पॉजिटिव रहता है जैसा कि आपको पता है, लेकिन अभी फिलहाल 5300 के ऊपर जब निकलेगा तब नया पोजीशन बनेगा, टारगेट 5400 का होगा डॉक्टर रेड्डी में। ग्लेनमार्क फार्मा 500 के ऊपर कल अगर ये 500 को ब्रेक करता है दोबारा से 502 500, तो एक पोजीशन बनेगा 510 से लेकर 15 तक के टारगेट के लिए। लुपिन देखिए ये 900 के ऊपर जब तक रहेगा तो पॉजिटिव ही रहेगा, 900 के ऊपर ही दिया था 1000 के टारगेट के लिए। अगर आज का हाई भी देखते तो 990 है, कल अगर वापस से 990 को ही ब्रेक कर दे सपोज, तो एक बार ये 1010 तक का टारगेट जरूर दिखाएगा आपको लुपिन। काफ़ी अच्छे मोमेंट में लुपिन चला, लेकिन नीचे अगर गलती से इसने क्लोजिंग कर दिया 975 को नीचे ब्रेक कर दिया, सेल करेंगे 960 के टारगेट के लिए। पिरामल 1500 के ऊपर अब नया पोजीशन बनेगा, 1500 के ऊपर निकलते के साथ 1535 से लेकर 50 तक का टारगेट दिखाएगा। स्ट्राइड्स फार्मा देखिए ज़बरदस्त मूवमेंट में चल रहा है, स्टार 900 का स्टॉक हो गया। कहाँ से रिकमेंड किया, यहाँ पर से रिकमेंड किया था 440 के आसपास। तो देखिए क्या उसके बाद ये मूवमेंट किया 440 के बाद से, और वो ज़बरदस्त वहाँ से लेके डबल 100% का रिजल्ट ये स्टॉक दे चुका है अभी तक में। नया पोजीशन 920 के ऊपर में बनेगा स्ट्राइड्स फार्मा में और टारगेट हमारा 950 के आसपास का
दोस्तों अगर अभी तक आप लोगों ने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो जरूर ज्वाइन कीजिएगा। इसमें मैं लाइव में कुछ कॉल्स प्रोवाइड करता हूं और आप जाके ज्वाइन होकर देख सकते हैं कि वहाँ पे मेरा कॉल्स का परफॉर्मेंस कैसा रहता है। तो यहाँ पे मैंने तीन तरीका बताया ज्वाइन होने का टेलीग्राम चैनल पे। पहला प्रोसेस है दोस्तों कि आप मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, किसी भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वहाँ टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, उस लिंक पे क्लिक करके आप टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन हो सकते हैं। दूसरा प्रोसेस है दोस्तों कि आप अपने मोबाइल में टेलीग्राम ऐप को इंस्टॉल कीजिए, उसके बाद उसे ओपन करिए। ओपन करने के बाद RK trading BGP को सर्च कीजिए अपने टेलीग्राम ऐप में, तो वहाँ पे मेरा चैनल मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक करके ज्वाइन हो सकते हैं। तीसरा प्रोसेस है दोस्तों कि आप मुझसे मेरे व्हाट्सअप नंबर पर टेलीग्राम चैनल का लिंक मांग सकते हैं। मैंने यहाँ पे व्हाट्सअप नंबर दे दिया है और यही मेरा कॉल का भी नंबर है, तो आप यहाँ भी मुझसे अपना व्हाट्सअप पर टेलीग्राम चैनल का लिंक मांग सकते हैं। तो ज़रूर वहाँ पर ज्वाइन होइए, वहाँ लाइव में मैं कुछ कॉल्स प्रोवाइड करता हूँ वहाँ पर भी।
होगा बिल्कुल। सन फार्मा ये भी अच्छा है, 520 के ऊपर से ही निकलता चला गया। नया पोजीशन बनेगा 600 के ऊपर, 600 इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन है, 600 के ऊपर ये क्लोज करेगा, then हम 620 का टारगेट लेंगे। लेकिन कल अगर ये नीचे ब्रेक करता है 580 को सेल करेंगे 575 तक और 570 के टारगेट के लिए इंट्राडे में। टोरेंट फार्मा ऊपर 2850 के ऊपर निकलेगा तो 2900 2950 का टारगेट दिखाएगा। वोकट की बात करें, वोकट अभी कोई जोन में नहीं है, लेकिन अगर ये 500 के ऊपर ब्रेक करता है तो 510 से 15 तक का टारगेट इंट्राडे में आपको वोकट दिखा सकता है। तो दोस्तों ये था निफ्टी के फार्मा स्टॉक्स में मेरा व्यू। अब जरा IT stocks को लगाते हैं, जिसमें बिरला स्टॉक शुरुआत करूंगा, लेकिन बता दूं कि लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त करने के लिए आपको टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन करना होगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा। बिरला सॉफ्ट देखिए कंटिन्यू 73 से आ गया 275, और इसको मैंने रिसेंटली फिर यहाँ 210 के ऊपर बाय दिया था। तो वापस अब नया पोजीशन अभी नहीं बनेगा। नया पोजीशन देखिए इस जगह पर अगर ये कल 245 को नीचे ब्रेक करता है तब तो सेल करेंगे, 245 के नीचे निकल जाएगा तब तो सेल कर देंगे। लेकिन अगर इसको बाउंस करना है तो बिल्कुल सही जगह पे आके खड़ा है, वापस से ये बाउंस कर सकता है। ये जिस जगह पे खड़ा है वहाँ से इसको एक बाउंस करना चाहिए, यानी अगर वापस से 250 ब्रेक करता है तो फिर बाय साइड चला जाएगा 270 के टारगेट के लिए। कोफोर्ज कंटिन्यू हायर हाई, देखिए देखते देखते 2700 का ये स्टॉक हो चुका है, जिसका नाम KNIT take था। अब देखिए ऊपर के लेवल में जब ये 2700 के ऊपर निकलेगा तो then 2750 तक के एक टारगेट फिर से आपको दिखाएगा। HCL technology भी अच्छे मूवमेंट में है। इंपॉर्टेंट स्टॉप लॉस को मेंटेन कर लीजिए, 910 पे स्टॉप लॉस ला के रखिए। ऊपर अगर ये 930 ब्रेक करता है तो 950 तक का टारगेट देगा। इसके टारगेट भी डन हो चुके हैं इन्फोसिस HCL take के। इन्फोसिस 1255 के ऊपर फिर से दिया, पहले तो इसको मैंने 710 पे दिया था, फिर मैंने दिया आपको यहाँ 1155 से 60 के आसपास में, वहाँ से भी ये 100 पॉइंट ऊपर हो गया। अब लेकिन नया पोजीशन बनेगा 1255 से 60 के ऊपर, टारगेट 1300 के आसपास का। जस्ट डायल पे नजर रखिए, जस्ट डायल 660 के ऊपर नया पोजीशन निकलेगा, टारगेट आपको लगभग लगभग 700 रुपये का। LTI बहुत ही अच्छे मूवमेंट में बना, 3700 के ऊपर निकलने के बाद नया हाथ लगाएंगे और इसमें 3800 का टारगेट मिलेगा। माइंडट्री बहुत ही शानदार थी, क्या मूवमेंट आया इस स्टॉक में। स्टॉप लॉस मेंटेन कर लीजिए, 1590 का स्टॉप लॉस लगा लीजिए। कल अगर ये किसी भी कारणवश 1590 को नीचे ब्रेक करता है, सेल कर देंगे 1580 के लिए। नया पोजीशन 1630 के ऊपर बनेगा, टारगेट 1650 लेके 1700 के आसपास का। एम्फासिस भी सारे टारगेट डन कर चुका है, लेकिन पोजीशन अगर कल ये 1590 के ऊपर ब्रेक करता है तो एक बार 1630 का टारगेट दिखाएगा फिर से। TCS शानदार मूवमेंट है ना, 2850 के ऊपर दिया था, शानदार मूवमेंट। फीडबैक आप लोग नहीं देते, लेकिन मैं तो रोज़ करता हूँ अपना एनालिसिस, इसलिए टेंशन नहीं लेता हूँ क्योंकि मेरा ये काम है। 2950 के ऊपर दोबारा से अगर TCS निकलता है तो आपको 3000 तक के टारगेट दिखाएगा। टाटा इलेक्सी हो गए, देखते ही देखते इसने माइंडट्री और चाहे इन्फोसिस सब का मुकाबला कर लिया और उससे ऊपर निकल गया है ना, उससे ऊपर निकल गया, काफ़ी अच्छे। स्टॉप लॉस मेंटेन कर लीजिए 1735 रुपये के आसपास का। दोबारा से अगर ये 1900 के लेवल को ब्रेक करता है तब नया पोजीशन बनाइएगा 2000 के टारगेट के लिए टाटा इलेक्सी में। टेक महिंद्रा मारुति वाले स्टॉक में भी था और ये ज़बरदस्त मूवमेंट करता भी है। ऊपर 960 के ऊपर निकलने के बाद नया पोजीशन लेंगे 1000 के टारगेट के लिए। अंतिम स्टॉक है दोस्तों विप्रो का। विप्रो देखिए इसने टारगेट डन कर दिया। आपने मेरे अगर रिकमेंडेशन से प्रॉफिट बनाया इसमें तो जरूर मुझे फीडबैक दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। एक गैप अप ओपनिंग है 370 का, 370 अब इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। 370 के नीचे जब तक नहीं आएगा सेल नहीं करेंगे, 370 के नीचे सेल बनाएंगे 360 के टारगेट के लिए। ऊपर पोजिशन लेंगे 390 के ऊपर 400 410 के टारगेट के लिए। तो दोस्तों ये था निफ्टी के फार्मा और IT पे मेरा अपना व्यू। अगर वीडियो एनालिसिस पसंद है लाइक कीजिए, फीडबैक दीजिए, साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त करने के लिए। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत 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 धन्यवाद।